दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुती जरूरी नोवल को डिस्क्स करने जा रहे हैं जिसका नाम है अंकल टॉम्स कैबन और लाइफ अमांग लवली दोस्तो ये इस नोवल का पूरा नाम है इसको लिखा था एक अमेरिकन आथर हैरियट बिचर स्टोव ने दोस और दोस्तो 1852 में ही इसको एक फुल बुक में पुबलिश करवाया गया था ये अल्टिमेटली बहुत फीमस हो गई थी दोस्तो ये जो नोवल है इसकी सैटिंग रखी गई है अमेरिका में और इसका पॉइंट अफ यू है थर्ड परसन आमनिसियंट हम लोग ज्यादा टा पॉइंटल का मतलब मैं आपको बताता हूँ अंकल टाम्स कैबन का मतलब है अंकल टाम का कमरा इस कहाने में क्या होता है अंकल टाम नाम का एक काला आदमी गुलाम होता है जो और्थर शेलबी नाम के किसान के पास काम करता था अब प्राबलम यहां पर यह थी कि इसका जो म अपनी वाइव आंट क्लूई के साथ में यहीं पर रहता है अंकल टॉम इसी के लिए काम करता है बड़ा ही इमानदार नौकर है अब आर्थर शेलबी और इसकी वाइव जो थी मिसस शेलबी इन दोनों का बरताव अपने नौकरों के लिए काफी सही था यानि कि ये भी अपन भी बेचा जा रहा था दोस्तों ये हैरी एलाइजा नाम की एक आरत का बेटा था जो की इस मिसस शेलबी की मेड थी तो इस एलाइजा से वादा किया गया था कि इसके बेटे को नहीं बेचा जाएगा हैली नाम के एक मोटे आदमी को जो स्लेव को खरीचता था तो ये एला तो वो Master Shelby ये नहीं चाहता था कि Uncle Tom बिके अब दोस्तों मैं Uncle Tom के बारे में तो आपको बाद में बताऊंगा पहले इस Eliza के बारे में बताता हूँ तो इससे वादा किया गया था कि इसके बेटे को नहीं बीचा जाएगा तो इसको पता कैसे चलता है कि इसके बेटे को बेचा जा रहा है दरसल ये Mr. और Mrs. Shelby की बात सुन लेती है जब वो लड़ रहे होते है Mrs. Shelby बोलती है कि मैंने अपनी मेड से वादा किया है कि मैं उसके बेटे को बिकने नहीं दूँगी तो ये Eliza सुन लेती है कि ये लोग मेरे बेटे को बेचने की सोच रहे है तो ये Eliza यहाँ पर ये तैय कर लेती है कि ये अपने बेटे Harry को लेकर यहां से भाग जाएगी कुछ सालों पहले इस Eliza का एक husband था George नाम का वो भी यहां से भाग गया था क्योंकि उसको ये slavery वाली life पसंद नहीं थी तो ये Eliza भी अब अपने husband की तरह यहां से भागना चाती है अपने बेटे Harry को लेकर ये अपने दो बच्चों को खो चुकी है और ये अब इसका एकलौता बचा हुआ बेटा है तो ये अपने बेटे को लेकर के यहां से भाग जाती है जाती जाती ये अंकल टॉम को भी बोल कर के जाती है अंकल टॉम और उसकी वाइफ को बोल कर के जाती है कि भाग जाओ यहां से ये लोग तुम्हें भी बेज देंगे लेकिन दोस्तों ये हैली जो था जो स्लेव को खरीदने आया था इसने अलाइजा का पीछा किया तो ये हैली अलाइजा का पीछा करता है अब दोस्तों अलाइजा बरफ से जमी हुई एक नदी थी उही हो नदी उसको पार करती हुई किनारे पर पहुँच जाती है तो अब ये हैली अलाइजा को पकड़ने के लिए एक स्लेव हंटर को हायर करता जिसका नाम है टॉम लूकर लेकिन वहाँ पर अंकल टॉम ने भागने की बिलकुल कोशिश नहीं की ये जानते हुए भी कि उनके मालक मालकिन उनको बेज देंगे अंकल टॉम ने भागने की बिलकुल कोशिश नहीं की क्योंकि उनका ये मानना था कि एक स्लेव का तो ये काम ही होता है कि उसका मालक उसको जहां बेचे वो ज़्यादा चूच अपड़ किये बिना चुपचाप वहाँ पर चला जाए अब अलाइजा तो इस हैली के हाथ नहीं लगी ये अंकल टॉम को लेकर यहां से चला गया एक रिवर बोट में मिसिसिपे रिवर के रास्ते उस रिवर बोट में दोस्तो बहुत सारे लोग सफर कर रहे थे अब दोस्तो जिस रिवर बोट में ये अंकल टॉम और ये हैली सफर कर रहे थे उसी रिवर बोट में एक सफेद एक वाइट लड़की से मुलाकात हुई अंकल टॉम की जिसका नाम था इवा दोस्तो ये छोटी सी बच्ची थी जो एंजल जैसी थी ये पानी में गिर गई तो अंकल टॉम ने इसकी जान बचाई तो इस इवा के फादर का नाम था आउगस्टीन सैंट क्लियर उन्होंने क्या किया अंकल टॉम को खरीद लिया उस हैली से अंकल टॉम को खरीद लिया और वो लोग अपने साथ अंकल टॉम को अपने घर New Orleans ले गए अब इसके बाद दोस्तों ये टॉम और ईवा ये दोनों अपनी great Christian faith की वज़े से एक दूसरे के पके दोस्त बन गए ईवा को भी टॉम के साथ रहे कर Christianity समझ में आने लगी थी वो भी believe करने लगी थी Christianity पे वहाँ हाला कि इन दोनों को यहाँ पर टॉम लूकर ने पकड़ लिया ये जो slave hunter था ये hire किया हुआ slave hunter टॉम लूकर इसने पकड़ लिया इन दोनों को husband wife को उसके साथ में उसके साथ ही भी थे तो उसने इस पूरी family को पकड़ लिया तो Eliza का जो husband था George उसने इसको गोली मार दी अपने husband George को और उस quaker family को कहा कि इसको ले चलो इलाज के लिए ले चलो इसको वहाँ अंकल टॉम New Orleans में सैंट क्लियर के साथ में रह रहा था दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताओं कि ये जो सैंट क्लियर है इनकी cousin है एक cousin है जिसका नाम है ओफिलिया वो slavery को सही मानती है ज आफिलिया के मन में ये बात जो है slavery को लेके कि slavery सही चीज है ये चीज गलत थी और इसी को साबित करने के लिए सैंट क्लियर ने क्या किया एक topsy नाम की काली लड़की को खरीदा जो कि एक छोटी लड़की थी जिसका master पहले बहुत ही abusive था उस पे बहुत जुल्म करता था त वो उसको कहा अपनी बहन आफिलिया को कहा कि तुम इसको educate करो और फिर देखते हैं कि तुम सही हो कि मैं अब दोस्तों अंकल टॉम को सैंट क्लियर की साथ रहते रहते दो साल हो गए थे ऐसे में क्या पता चलता है कि इनकी जो बेटी थी इवा वो बहुत ही seriously बीमार है बड मरने की हालत में थी मरने से पहले इस इवा को एक सपना आया और इसने वो सपना सबको बताया दोस्तों ये इवा तो मर गई लेकिन जाती जाती ये सबको change कर गई ओफिलिया ने कसम खाई कि ये कभी भी काले लोगों से भीदबाव नहीं करेगी जैसा ये पहले करती थी जह को free कर देंगे लेकिन यहाँ पर एक problem हो गई दोस्तों सैंट क्लियर टॉम को free करते इससे पहले ही उनका murder हो गया और उनके मरने के बाद उनकी जो wife थी सैंट क्लियर की wife वो अपने husband के किये हुए सारे वादे भूल गई और उसने क्या किया इस टॉम को बोली लगवा कर अंकल टॉम के साथ साथ उस साइमन लीगरी ने एमेलिन नाम की एक 15 साल की लड़की को भी खरीद लिया इस एमेलिन को उस साइमन लीगरी ने इसलिए खरीदा था ताकि ये उसके साथ सो सके और अपने साथ ये साइमन इन दोनों को अंकल टॉम को और एमेलिन को लुसियाना ले गया वहाँ इस Uncle Tom को काम क्या दिया गया कि ये दूसरे काले लोगों को हंटर से मारे तो Uncle Tom ने मना कर दिया कि मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करूँगा मुझसे कोई और काम कर वालो लेकिन मैं किसी इंसान को पेटूँँगा नहीं तो लीगरी ने Tom से कहा कि बहुत अकड़ है तुझ में, बहुत भरोसा है तुझे अपने खुदा पर, अपने भगवान पर, क्यों तु ये Bible पढ़ता रहता है, Christianity पर तेरे को भरोसा है तो ये लीगरी क्या करता है इस Uncle Tom को बहुत बुरा पीटता है, इस Uncle Tom की religious faith को खतम करने के लिए लेकिन इतना पिटने के बावजूद अंकल टॉम ने Bible पढ़ना नहीं छोड़ा और ये दूसरे स्लेव की भी जब भी मदद करने की बारी आती थी तो ये मदद करता था, Uncle Tom पर दोस्तो, एक कैसी नाम की एक आरत थी, जो अपनी बेटी और अपने बेटे से अलग हो गई थी उससे Uncle Tom की मुलाकात होई तो इसने अपनी स्टोरी बताई इस कैसी ने अपनी स्टोरी बताई Uncle Tom को, कि इसने अपने तीसरे बच्चे को खुदी मार दिया क्योंकि ये नहीं चाहती थी कि इसका तीसरे बच्चे को बेज दिया जाए तो इसने अपने तीसरे बच्चे को खुदी मार दिया Uncle Tom ने इसकी दरदनाक स्टोरी सुनी तो Uncle Tom को दुख हुआ अब Uncle Tom क्या करते हैं इस कैसी और इस एमिलिन को कहते हैं कि तुम यहां से भाग जाओ Uncle Tom बहुत इंसिस्ट करते हैं इन दोनों से तो ये दोनों ने भागने का फैसला किया कैसी ने और इमिलिन ने अब कुछ दिनों तक ये कैसी और इमिलिन ये लीगरी के उपर वाले कमरे में छुपी रही सारे लोग इन दोनों को ढूंडते रहे और मौका देखते ही ये पानी के रास्ते वहां से भाग गए लीगरी को टॉम पर गुस्सा आया उसने सोचा कि टॉम नहीं इन दोनों को भाग जाने के बाद इस लीगरी ने अपना सारा गुस्सा अंकल टॉम पर निकाला इस अंकल टॉम को बार बार पीट कर पूछा कि वो दोनों कहां गई लेकिन इतनी मार खाने के बावजूद अंकल टॉम ने नहीं बताया दोस्तों अंकल टॉम को इतना पीटा गया कि किसी को भी रहम आ जाए मरने जैसी हालत कर दी थी अंकल टॉम की वहाँ दोस्तों वो स्लेव हंटर जो था टॉम लूकर वो वेकर फैमिली की केर में था तो वो ठीक हो गया ठीक होने के बाद वो एकदम चेंज हो चुका था उसने जॉर्ज और अलाइजा ये पकड रहा था ना इन दोनों को लेकिन अब ये इन दोनों की मदद करने पर आ गय थे मरते मरते जिन आदमियों ने उन्हें पीटा था उन्होंने माफ कर दिया उन आदमियों को दोस्तों अंकल टॉम मरने की हालत में थे तो यहाँ पर कौन आता है Master Shelby यानि की Arthur Shelby का बेटा वो यहाँ पर आता है और Uncle Tom को मरने की हालत में देखता है यह Uncle Tom को यहाँ पर फ्री करवाने आया था तो मरते मरते Uncle Tom ने इस Master Shelby से कहा कि तुम एक अच्छे Christian बनना तो Master Shelby ने Uncle Tom से वादा किया कि मैं अपनी लाइफ में कभी भी स्लेव्स नहीं खरीदूंगा और बलकि उनको फ्री करवाऊंगा तो अब Uncle Tom से ये वादा करने के बाद ये Master Shelby इस कैसी और एमिलन के पास गया इन दोनों को बचाने के लिए यहाँ दोस्तों Uncle Tom की डेथ हो चुकी थी कैसी, एमिलन और Master Shelby ये तीनों जने मिले मैडम डी दूराम की एक लेड़ी से मिले ये लेड़ी दोस्तों जार्ज की सिस्टर थी अब ये लोग मांट्रियल पहुँचे जहाँ पर ये लेड़ी अपने भाई जार्ज से मिली और दोस्तों यहाँ पर एक बात और पता चली, ये अलाइजा इस कैसी की बेटी है तो एंड में जाकर ये पूरी फैमिली एक हो गई जहां तक बात है Master Shelby की तो ये अपने घर आ गया ये वापस अपने घर आ गया इसके फादर की डेथ हो चुकी थी Mr Shelby की, घर आकर इसको News Millie की अंकल टॉम की डेथ हो चुकी है तो इससे ये दुखी हुआ इसने अपने सारे स्लेव्स को फ्री कर दिया और इसने इस कहाने की एंड में ये डिकलेर किया कि अंकल टॉम का जो कमरा है उनका कैबिन हमेशा अच्छाई और भरोसे का सिंबल रहेगा इस कहानी की ऑथर बीचर स्टोव इस नोवल को खत्म करते हुए बोलती है कि इस कहानी के सभी केरेक्टर रियल लाइफ से लिये हुए है क्रिश्चन धर्म भी स्लेवरी की इजाज़त नहीं देता तो इसको खत्म कर देना चाहिए और दोस्तो इसी के साथ ये कहानी कहत्म होती है